हेलो एंड वेलकुम टू ब्रेंजाव हिंदी आज हम रियाक्ट करने वाले हैं फाइव पावफुल मुस्लिम कांट्रीज इन वर्ल्ड और ये वीडियो है है दर टीवी के तरफ से उनका चैनल का लिंक वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा उनको सपोर्ट करना या and पहली बार हम लोग हैम्हान ह्तिवी के कोई इडियो पर एकर रह है कोई प्रेडिक्शन देन चाहते हैं कौन खोंट रहेगा यह ये टोप फाइम हम लोगक्त बहुत आजरी इसके बारे में सब रिडिकर चू के हैं तो मेरा प्रेडिक्शन है तर्की होगा पाकिस्तान डेफिनिटली होगा एंड साओधी अरेबिया बाकी दो लिए यह तीन तो 100% होगा ऐसा लगता है तो बाकी दो जानने के लिए लेट सी और हमारे तीन करेक्ट है क्या वह भी देखते हैं या लेट से जोगा असलाम लेकुम दोस्तो मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी दोस्तो आजकल के हलात को देखते हुए हर मुलक अपनी हिफाज़त को लेकर बहुत सीरियस है और हर मुलक इस कोशिश में है कि अपनी ताकत को बढ़ाए क्यूंकि हर मुलक को किसी न किसी दुश्मन से खत्रा जरूर है लेकर अगर मुसल्मान मुमालक की बात की जाए तो इन मुमालक को दूसरे मुमालक की निस्बत ज्यादा खत्रा है इस्राइल और दूसरे इस्लामी मौलक के दुश्मन मुसल्मानों को हमेशा से कमजोर करने की कोशिश करते आ रहे हैं आज की इस वीडियो में आपको दुनिया के पांच ताकतवर तरीन इस्लामी मौलक के बारे में बताऊंगा तो शुरू करते हैं अपना काउंट डाउन सबस्क्राइब करें हैदर टीवी को और बेल आइकन को दबाएं इनफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमबर फाइफ इंडोनेशिया रीपबलिक और अफ इंडोनेशिया साउथ एशिया में इंडिया और पैसिफिक ओशन के तरम्यान वाकिया एक इसलामी मुलक है ये दुनिया का साथवा सबसे बड़ा मुलक है इसकी अबादी 26 करोड से ज्यादा है इंडोनेशिया की फौज में 4,70,000 एक्टिव सिपाही है इसकी फौज का डिफेंस बजट आठ अरब डॉलर है इनके पास 468 टैंक्स है इसके इलावा 86 मल्टिपल लाउंच रॉकिट सिस्टम 420 एरक्राफ्ट, 152 हेलिकप्टर, 220 बाहिबहरी जहाज और इसके बाद 6 फ्राइगेट्स और 5 सबमरीन्स है जिनकी वज़ा से ये दुनिया का पांचवा सबसे ताकतवर इसलामी मल्क बनता है और इसको हराना इतना आसान नहीं है नमबर 4, मिसर मिसर का ओफिशल नाम है अरब रीपबलिक आफ एजिप्ट मिसर एक मशाओर अरब मुलक है जो अपने कदीम मकमात की वज़ा से पूरी दुनिया में मशाओर है इसकी अबादी दोस्तो 9 करोड 47 लाग से ज्यादा है मिसर एक ताकतवर अरब मुलक है मिसर की फौज में तकरीबन 4,38,600 एक्टिव सिपाही है और इनकी फौज का डिफेंस बजट 7.8 बिलियन डॉलर है इनके पास 46 सो टैंक्स है इसके लावा मिसर की फौज के पास 1474 मल्टिपल लाउंच रॉकिट सिस्टम्स है 1133 इनके पास एर क्राफ्ट, 255 हेलिकॉप्टर्स, 245 बहरी जहाज, 11 फ्राइगेट्स और 8 सबमरीन्स है मिसर बाकी अरब की निस्पत बहुत ज़्यादा ताकतवर है और इस पर हमला करने से पहले दुश्मन को अच्छी तरह सोचना होगा नमबर 3 इरान इस मुल्क का पूरा नाम है इसलामी जमूरिया इरान ये मिडल इस्ट का दूसरा सबसे बड़ा मुल्क है इसकी अबादी आठ करोड से ज्यादा है इरान दुनिया के ताकतवर मुसल्मान मुमालिक में से एक है इरान की फौज में 5,45,000 एक्टिव सिपाही है इरान की फौज का डिफेंस बजट 17 अरब डॉलर है इनके पास 16,58 टैंक्स है इसके इलावा 14,74 मल्टिपल लांच रॉकेट्स और इरान की फौज में 489 एरक्राफ्ट, 128 हेलिकॉप्टर्स, 350 से जायद बहरी जहाज, 6 फ्राइगेट्स और 33 सबमरीन्स है दोसो इरान ऐसा इसलामी मल्क है जो किसी भी मल्क से नहीं डरता नमबर टू तु तुर्की तुर्की का पूरा नाम है दी रिपबलिक आफ तुर्की इसका ज़्यतर हिस्सा वेस्ट एशिया में है और थोड़ा सा हिस्सा यॉरप में आता है तुर्की एक बहुत ही तक्तवर इसलामी मल्क है तुर्की में क्राइम रेट ना होने के बराबर है ये बहुत अमन पसंद इसलामी मल्क है इसमें हजारों लोग गूमने के लिए हर साल आते हैं तुर्की की फौज में 5,10,500 एक्टिव सिपाही है और इनकी फौज का डिफेंस बजट 18.2 बिलियन डॉलर है तुर्की के पास कुल 3800 टैंक्स हैं और 811 लाँच रॉकिट्स हैं इनके पास 1007 से ज्यादा एरक्राफ्ट मौजूद हैं तुर्की के पास 445 हेलिकप्टर, 194 बहरी जहाद, 16 फ्राइगेट्स और 13 सब्मरीन्स मौजूद हैं तुर्की के लीडर रजब तयब ने इस मुल्क को बहुत अच्छी तरह मेंटेन किया हुआ है और दुश्मन इस पर हमला करने की बेवकूफी कभी नहीं करेगा नमबर वन पाकिस्तान एसलामी simplu पाकिस्तान जैसा कि आप सब अपनी फौजी ताकत के बारे में अच्छी तरह जानते हैं बिला शूभा पाकिस्तान दुनिया का सबसे ताकतवर इसलामी मुलप है और ये पहला इस्लामी मुलक है जिसके पास एटमी ताकत है जिसके वज़ा से दुश्मन इससे खौफ खाता है पाकिस्तानी फार्ज में साथ लाग से जाएद एक्टिव सिपाही हैं और एक अंदाजे के मताबिक इसका डिफेंस बज़र सेवन पॉइंट सिक्स बिलियन डॉलर है पाकिस्तान के पास 2924 टैंक्स हैं इसके इलावा पाक आर्मी में 144 जदीद रॉकेट लाँचर्स हैं इसके इलावा दोस्तों पाकिस्तान के पास 923 से ज़्यादा एरक्राफ्ट, 306 हेलिकॉप्टर्स, 195 बहरी जहाज, 10 फ्राइगेट्स और 8 सब्मरीन्स भी हैं इमरान खान के प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद अब पाकिस्तान और भी ज़्यादा मजबूत हो गया है और दुश्मन इस पर हमला करने की कोशिश नहीं करना चाहेगा तो दोस्तों ये थे दुनिया के ताकतवर तरीन इसलामी मुमालिक आपको ये वीडियो कैसी लगी कॉमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताईएगा और मजीद अच्छे अच्छी वीडियो के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी लेटेस वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें आज के लिए इतना ही दोस्तों नेक्स वीडियो तक के लिए जाज़त दें अल्ला हाफिज यह सर्प्रेंश था कि साओधी अरेविया नहीं कि उनका मिलिटरी बजट टॉप टॉप फूर में होता है अमिश्या आइनो कि उनके पास उतना मैन पावर नहीं है बट बहुत बहुत ही वेल फंडेट सिस्टेम है उनका एक्सपेंडिचर आइटिंक इंडिया के असपास के लेवल का था तो आइम वेरी सर्प्रेश कि टॉप फाइव में नहीं है बट में विकॉस अफ मैन पावर स्लाइटली कम होगा यह क्योंकि इन्होंने ओवरॉल सब कुछ ही कंसिडर करने का पॉसिबल है और पाकिस्तान नोट रिली सर्प्राइजिंग हम लोग के लिए हम लोग हम लोग करते हैं बहुत कुछ तो हम लोग को पता था कि पाकिस्तान तो डेफिनिटली टॉप पे होगा हाँ है बड्रो साऊधिय अरि एक्सफेक गाता मैने एचिप्ट गैटाथ मेरे मेरे दिमाग में था ही ने कि एक इस्लामिक कंट्री है मतलब वो दिमाग में आता ही नहीं है somehow मैंने इंडोनेशिया को मिस्ट कर दिया इतना populated, मतलो इतना population वाला Muslim country है तो वो भूल गया तो वो थो तीन चीज थोड़ा surprising था बट या इनका वीडियो काफी अच्छा था प्रेसेंटेशन वस बेरी गूड वेल पूट तुगेदर और या बोरिंग नी था बिल्कुल भी नहीं तो ये नंबर सब आते हैं तब बोरिंग हो सकता है बट मैनेज किया कि इंडुर्श्य में रखने का सो नुट अट अट अल बैड सो काफी अच्छा था एंटर्टेनिंग था एंटर्टेनिंग एंटर्टेनिंग इंफरमेटर बट ये भी कहना चाहते है कि हम लोग का चैनल बहुत ही प्रोमोटिंग चैनल है यहारा अट अट आफेंसीव एपनस किसी के बास नहीं होना चीए सब जन अपना अपना डिफेंस का देख सकते है बट इच्छुड भी लएक ज़रूरत नहीं होनी चाही है मैं Japan से जादा inspired हूँ इस चीज में, Japan ये मानता है कि उनको defense के लिए रखना चाहिए, ना कि offensive weapons, तो वैसा अगर सब जन कोशिश करें, और, वो होगा in future, या बट आजकल समझ सकते हैं कि सब को खत्रा है, वही तो मैं कह रही हूँ कि, हाँ, countries के बीच में जगडे है, या, बट होना नीची है, हम लोग ideal situation का बात करें, हम लोग इसको कुछ criticism करें, कि एक दन असा आना चाहिए, कि किसी को जरूरत नहीं होनी चाहिए, ये सब weapons रखने की, so that can be very ideal situation, और जब ऐसे दिन आएंगे, तब भी हम लोग ये सारे पैसे बाकी चीजों के लिए यूज कर सकते हैं, जो ज्यादा immediate need वाले होते हैं, जैसे लोगों को, हमारे countries में तो poverty का काफी issue है, so yeah, even ये five countries बता Turkey को चोड़के, सारे countries बहुती इवलपिंग लवल पे हैं, इंडिया की तरा ही है, so, let's hope for that ideal future, that's it for this video, bye-bye.